हेलो फ्रेंड्स, दिस इज पार्ट टू अफ दी वीडियो अन फ्लेमेबल आइस, तो छलिए शुरू करते हैं, इसे पहले हम पर्मा फ्रोश तक देख चुके हैं, अब हम देखते हैं, डिप बिलो लेक्स एंड सीज, इन में कैसे पाया जाता है फ्लेमेबल लेक्स और कहां पाय जाते हैं, तो दो लोकेशन्स जो की बहुत ही जादा इंपोर्टेंट हैं, तो लेक बैकाली रसिया और साउथ चाइना सी, चलिए वन बाई वन देखते हैं, ये देखिए, ये रसिया और ये रसिया का साइबेरिया प्रोविन्स, और यहां पर जो पॉइंटर से इस पर बहुत सारे कंट्री अपना क्लेम करते रहते हैं, लेकिन सब में चाइना ही भारी पढ़ रहा है अभी तक, कारण कि है कि वहां पर बहुत ही जादा रिजर्ब्स हैं, पेट्रोलियम के भी हैं, और इसके अलामा ये जो फ्लेमेबल आइस है, इसके अलामा वो स्ट्र इंपोर्टेंस का भी जगह है, तो फिलिपाइन्स का भी क्लेम है, भी अतनाम का भी, ब्रुन्योई का भी, और इसका नेम पर भी क्लेम है, क्यों चाइना कहता है कि साउथ चाइना सी नेम है, तो ये बिलकुल मेरा हुआ, अगर आप चाहते हैं कि साउथ चाइना सी पर मैं नियूज में, तो कितने देफ्ट पर निकाला गया, तो देफ्ट एप्रोक्सिमेटली 1200 मीटर्स, और फ्रिजर्ब, बैक्टरिया कन्वर्ट्स और्गेनिक मैटर इन्टू थर्मोजेनिक मिथेन, अब साउथ चाइना सी में जो आइस है, फ्रोजेन आइस, वो बैक्टरियाल थर्मोजेनिक मिथेन में कन्वर्ट हो जाता है, अब हाई प्रेशर एंड लो टेंप्रेचर, दोनों के इन्फ्लूएंस से, डेंसली पैक हो जाता है, इतना ज़्यादा आप ऐसे समझेए, कि वाटर का प्रेशर है, और टेंप्रेचर भी लो है, तो एक तो हाई प्रेशर स इसे मोलेक्यूल्स एक दूसरे के क्लो जाते हैं, चीजें कमपैक्ट बनती चली जाती है, और टेंप्रेचर लो है, तो और भी उसमें सिकुडाओ होगा, तो दोनों फैक्टर के इन्फ्लूएंस से क्या होगा, कि ये देंसली पैक्ट हो जाता है आईस में, मिथेन, और यह ही से कंसेप्ट निकल के आता है, फ्लेमेबल आइस का, तो ये आप देखी पा रहे हैं, साउथ चाइना सी, अब तक तो याद आ गया होगा, अब चली डिफेरेंसियेट करते हैं, कोल से कैसे डिफेरेंट है फ्लेमेबल आइस, तो सबसे पहला डिफेरेंस ये है कि जो कोल ह मेंस से बनता है जबकि फ्लेमेबल आइस हैं वोन संगा इनिमल्स के अपार्ट फ्रॉम इस लॉंग मोलेकल्स अफ कारबन प्रमBAR सरस फिल्मेबल आइस जदक्रारिफ बनता है जबकि फ्लेमेबल आइस का स क्टेट बोलए तो गैसियस हुआ लेकिन यह सॉलीड एस्टेट में पाए जाता है ड्यू टू लो टेंप्रेचर ओके लेकिन एक सिमिलरीटी है बोथ हार फुजल फ्यूल्स एंड प्रोड्यूस सियो टू ऑन बर्निंग दोनों को जलाने पर कार्बन डेयोक्साइड निकलता है और यह कार्बन सियोक्साइड कंट्रिब्यूट करता है पॉलूशन और ग्लोबल वार्मिंग को ओके अब देखते हैं कुछ इन्वार्मेंटल इफेक्ट्स क्या है फ्लेमेबल आइस यह तो एनर्जी रिजर्व है फ्यूचर के लिए की एनर्जी रिजर्व इसके अलामें देखने में भी बहुत फैल्सी है लेकिन क्या इन्वार्मेंट के लिए भी हेल्दी है नहीं बिल्कुल नहीं है क्यों क्यूंकि डिस्टेबलाइजेशन ऑफ मिथेन एंड एक्स्प्लोशन डू टू ड्रिलिंग अब हम नए जगा पर ड्रिलिंग करते हैं वहां मुथेन का कितना एमाउंट है वो डिस्टेबलाइज होगा और चांसेश होते हैं वहां एक्स्प्लोशन सोने के भी अपार्ट फ्रों दिस मिथेन जो है कंट्रिब्यूट करता है 25 ताइम्स मोर दैन सियो टू इन टर्म्स अफ ग्लोबल वार्मिंग यानि कि इसका यूज से 25 गुना बढ़ जाएगा हमारा ग्लोबल बार्मिंग है आप सब्सक्राण बस जाहां मिथेन ड्ली होता है वहीं पर खुद्ध मृइबल वार्मिंग शुरू हो जाती है उस जगह पर很有 मैंका याँ अगर हम और जादा मिथेन को निकालेंगे तो तो global warming को contribute करेगा और CO2 के 25 गुना ज्यादा ऐसा Mining the sea floor may cause tectonic disturbances and ultimately tsunami अब sea floor है तेक्टोनिक plates होते हैं एक दूसरे में बहुत balanced होते हैं अपने movement से और अगर उसमें हम mining करते हैं किसी कारण से एक भी plate में disturbance पैदा हुआ तो अगल बगल के plates में collide करेगा इसके चलते oceanic floor में भुकम पाने के chances होंगे और जो की further tsunami का रूप ले लेगा तो यह देख पाएंगे हमके कितना ज्यादा disastrous है further challenges high cost of mining क्यूंकि इनका mining अभी उसके लिए हमारे पास proper technology नहीं developed है और permafrost है इतना थिक layer होता है ice का उसको तोड़ना यह सब बहुत ही ज्यादा expensive भी है non ability in substantial amount at one place यानि यह भी rare earth metal type की चीज होई एक बार में एक जगा बहुत ज्यादा amount में नहीं मिलता है तो इसके terms में भी समझ सकते हैं कि यह कितना mining expensive होगा कहीं हम mining किये drill किये और जितना drilling cost आया उससे कम का ही हम निकाल पाए तो यह तो loss का बात हो गया घाटे की सोधा इसके अलावा technological barriers है safe use and disposal issue अगर हम use कर लेते हैं और उसके बाद उसके byproducts बच जाते हैं उनको कैसे disposal करें कि वो environment के दिए और ज्यादा concerns नहीं raise करें यानि environment के friendly ही माहौल बना रहे तो इनका कहा disposal करेंगे ऐसी ही इतना ज्यादा जो धर्ती पर चीज है पहले से उसको तो हम dispose कर नहीं पा रहे हैं रोज e-waste बढ़ते जा रहे हैं और उसमें हम नया नया चीज और add करते जाएंगे तो it's not healthy for the earth तो कैसा लगा आप जरूर कमेंट सेक्शन में mention किजिए अगर आपको यह पसंद आया तो like करिए subscribe किजिए share करिए अगर आप चाहते हैं कि मैं कुछ और बड्यों जवनाओं आपके जो आपको चाहिए तो please कमेंट सेक्शन में आप mention करिए इस बात को भी thank you for watching